नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, स्वागत है आप सभी का आज की नई वीडियो में। तो तुला राशि वालों दोस्तों, हो जाओ सावधान, आने वाले अगले 24 घंटे की सच्चाई सुनकर बड़ा सदमा लगेगा। दोस्तों आपको बता दें, आने वाले अगले इंच ऑफिस घंटे में आपको बहुत बड़े संकटों का सामना करना पड़ेगा। जी हां दोस्तों, आज की यह वीडियो आपकी जिंदगी का सबसे महत्वपूर्ण और सबसे आवश्यक वीडियो होने वाला है, क्योंकि दोस्तों जो आने वाले अगले 24 घंटे आपकी जिंदगी में रहने वाले हैं, उन 24 घंटे में आपको बहुत सारी बड़ी बड़ी मुसीबत का सामना करना है। जी हां मित्रों, इसीलिए आप सभी को मेरा यही अनुरोध है कि आप आज के इस वीडियो को हल्के में लेने की गलती ना करें। आज का यह वीडियो आपकी जिंदगी का ऐसा चमत्कारिक वीडियो है जो यदि आपने पूरा देख लिया तो आपकी जिंदगी में आज के बाद कोई भी दुख नहीं बचेगा। बेटा तुम बस अंत तक इस वीडियो में मेरे साथ बने रहना, तुम्हारी जिंदगी में खुशियों से भर दूंगा। सर्वप्रथम वीडियो की शुरुआत करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, अभी के अभी आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। जी हां दोस्तों, सच्चे मन से वीडियो को लाइक कर कर यदि आप कमेंट बॉक्स में जय मां दुर्गा लिखेंगे तुम्हें गारंटी देता हूं अगले 24 घंटे में माता रानी आपकी सारी मनोकामना पूर्ण करेंगी। बेटा इस वीडियो को देखते समय एक बात का ध्यान रखना, जब तुम्हारे आसपास कोई ना हो तभी इस वीडियो को देखना, क्योंकि अगली 24 घंटे में जो घटना होने वाली है इसकी सच्चाई किसी और को पता नहीं चलनी चाहिए, वरना दोस्तों बड़ा अनर्थ हो सकता है, क्योंकि आपके आसपास आपके कई सारे दुश्मन भटक रहे हैं जो कि आपकी खुशियों में बार बार आग लगाने का काम करते हैं। इसीलिए आपको इस वीडियो को बहुत ध्यान से समझना होगा। तो मित्रों, हमारे गुरुजी कहते हैं कि कभी उन चीजों के बारे में ना सोचे जो ईश्वर के प्रार्थना करने के बाद भी हमें नहीं मिली, बल्कि उन अनगिनत चीजों को देखें जो बिना प्रार्थना के ही ईश्वर ने हमें प्रदान की है। क्योंकि मित्रों, जिंदगी में यदि खुश रहना है तो आपको अपना देखने का नजरिया बदलना होगा, क्योंकि हमारे जीवन का सुख दुख हमारे नजरिए पर ही संभव होता है। यदि हम जिंदगी में अच्छाइयां देखेंगे तो हमें अच्छाइयां ही दिखेगी और बुराइयां देखेंगे तो बुराइयां ही दिखेगी। तो गुरुजी का यह ज्ञान आज ही से मित्रों अपने जीवन में जरूर कीजिएगा। तो मित्रों, गुरुजी का यह ज्ञान अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिए। तो मित्रों, आप अपने सीमित विचारों में ही बंधे हुए हैं, जिस वजह से आपको बाहर की दुनिया नजर नहीं आ रही है। अपने सीमित विचारों से बाहर निकलकर नए विचार को जीवन में अपनाने की कोशिश करें, जिससे आपको मित्रों सफलता प्राप्त हो और मन में जो आपके डर उत्पन्न हो रहा है उस डर से आपको डरना नहीं है, बल्कि डटकर आपको उस डर का सामना करना है, वरना आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे और ना ही आगे के मार्ग आप ढूंढ पाएंगे। केवल अपने विचार को वास्तविक समझकर खुद को तकलीफ दे रहे हैं। मित्रों, आपके जो विचार है, उन विचारों में आपको परिवर्तन लेकर ही आना होगा और यही आपको एक सलाह दी जाती है कि अपने स्वभाव में लचीलापन लाएं। आप में बहुत ज्यादा अहंकार है तो इस अहंकार को मित्रों जल्द से जल्द मिटाने की कोशिश करें और वक्त के अनुसार खुद को बदलना जरूरी होगा, क्योंकि जो इंसान समय के साथ खुद को बदल लेता है वह मित्रों जीवन में आगे बढ़ता है और काम से संबंधित रिश्ते नुकसान कराएगी। लेकिन मित्रों, आपको अनुभव है तो आप उस नुकसान को झेलने की ताकत रखते हैं और रिलेशनशिप से संबंधित दुविधा आपकी बढ़ सकती है। अधिक विचार के कारण मानसिक थकान आपको होगी और इस मानसिक थकान का मित्रों आपको बेसब्री से समस्या का हल निकालने में आप मित्रों कामयाब रहेंगे। साथ ही में आध्यात्मिक बातों पर आपको गौर करना होगा। आध्यात्मिक बातों से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। जितना अधिक समय एकांत में बिताएंगे, जितना अधिक समय अकेले में बिताएंगे, उतनी ही एकाग्रता बढ़ेगी और समस्याओं का हल प्राप्त होगा। मित्रों, आप स्वयं के लिए समय निकालने का पूरा प्रयास करेंगे, लेकिन कुछ हद तक आप इस मामले में मित्रों असफल हो सकते हैं, क्योंकि आपके ऊपर काम का बोझ और जिम्मेदारियों का बोझ बना रहेगा। मित्रों, मानसिक शांति प्राप्त करने के लिए आप हर वक्त कोशिश करते रहे। यदि आप लगन से और सच्चे दिल से कोशिश करेंगे तो आप मित्रों आगे बढ़ेंगे और हर बार केवल भविष्य से संबंधित विचार करना आपकी ऊर्जा को बर्बाद करेगा। इसलिए वर्तमान में जो चल रहा है, वर्तमान में जो है, केवल उसी का आनंद लेना सीखें। व्यापार से जो भी लोग जुड़े हुए हैं, चाहे व्यापार बड़ा हो चाहे छोटा हो, तो विस्तार के बारे में फिलहाल विचार बिल्कुल ना करें और रिलेशनशिप से संबंधित सकारात्मकता आपकी बढ़ेगी। तनाव के कारण बीपी की तकलीफ आपको हो सकती है। साथ ही में इस बात का ध्यान रखिएगा मित्रों कि अपने बातों से अधिक अन्य बातों में उलझना जीवन में अव्यवस्था बढ़ाएगा। आप अपनी बातों से अधिक लोगों की बातों में उलझ रहे हैं और आपकी यही उलझन दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और इसी के कारण आपको नकारात्मक महसूस हो रहा है। जितना जल्दी हो सके इन उलझनों से बाहर निकलें। आर्थिक पक्ष को मजबूत बनाए रखने में आपका विशेष सहयोग रहेगा और अभी के समय में की गई मेहनत नए अवसर प्राप्त करने के लिए उपयुक्त साबित होगी। जितनी मेहनत आप अभी के वक्त में करेंगे, उतनी ही सफलता और उतना ही लाभ आपको प्राप्त होगा। मित्रों, समय का ध्यान रखें, क्योंकि समय बहुत कीमती है और आप अक्सर समय को यूं ही गवा देते हैं। समय का ध्यान रखते हुए काम की योजना बनाएं और पार्टनर से एक दूसरे से नाराज महसूस करेंगे। एक दूसरे के प्रति नाराजगी रहेगी तो इस नाराजगी को किस तरह से और कैसे मिटाना है, इस बात का आपको मित्रों ध्यान रखना होगा। अपनी अपेक्षा के अनुसार लक्ष्य प्राप्त करने के लिए और मेहनत करनी होगी।
जो लक्ष्य आपने रखे हैं, जो आपकी अपेक्षा है। मित्रों, मेहनत से आपको घबराना नहीं है, क्योंकि मेहनत के बल पर ही आप जीवन में सफल हो पाएंगे। और मित्रों, इस लक्ष्य को हासिल करने की क्षमता आपकी धीरे धीरे बढ़ रही है। आप आगे की तरफ अग्रसर भी हो रहे हैं। मित्रों, इस लक्ष्य को हासिल करने में आप एड़ी से लेकर छोटी तक का जोर लगाएंगे और भविष्य की चिंता न करते हुए काम करते रहे और जल्द ही आपको बड़ा बदलाव देखने को नजर आएगा। और परिवर्तन मित्रों, जीवन में बहुत जरूरी है, फिर चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो। काम में आई रुकावट आपको आपकी क्षमता का विकास करने के लिए उपयुक्त होगी। रिलेशनशिप से संबंधित निर्णय अभी के लिए यूनिवर्स पर छोड़ दें, क्योंकि मित्रों, समय के साथ सब कुछ ठीक हो जाएगा। लो शुगर के कारण आपको कमजोर महसूस होगा। आप मित्रों, सेहत के प्रति देखने में आ रहे हैं कि बहुत लापरवाही कर रहे हैं। अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें। आपको हजार बार यही समझाया गया है और यही सलाह दी गई है कि अपनी सेहत का मित्रों एक उपयोग सही जगह करें और अपनी ऊर्जा का उपयोग भी सही जगह करें। काम की गति को बढ़ाना आवश्यक होगा। काम रुका हुआ है या धीरे चल रहा है, यह मित्रों आपके ऊपर निर्भर है। कम समय में अधिक काम पूरा करना पड़ेगा और समय की शुरुआत में थोड़ी सी भाग दौड़ रहेगी, लेकिन इस भाग दौड़ के जरिए आप बहुत कुछ पाएंगे। टारगेट पूरा करने में अनेक तकलीफें हो सकती है। और मित्रों, आपको बता दें कि हुई गलती दोबारा ना हो, इस बात का ध्यान रहे। जो गलतियां आपने अभी के समय में की गई है, ये गलतियां आप आगे चलकर ना करें। विदेश से संबंधित काम में सुधार होने के साथ साथ काम आगे बढ़ेगा। हर कोई सुखी जीवन व्यतीत करना चाहता है। इसके लिए लोग कड़ी डी मेहनत के साथ कुछ उपाय भी करते हैं। ज्योतिष में ऐसे कई उपायों के बारे में विधिवत बताया गया है, जिन्हें करने से जीवन की किसी भी तरह की परेशानी को दूर किया जा सकता है। साथ ही इन उपायों को करने से घर में सुख शांति बनी रहती है। ज्योतिष शास्त्र में बताए गए ये उपाय बेहद सरल एवं लाभकारी होते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार आप अपने घर में मौजूद छोटी छोटी चीजों से ही चमत्कारी उपाय कर सकते हैं और जीवन की बड्ढी बड्ढी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। इन्हीं उपायों में से एक है सौंफ के उपाय। मान्यता है कि सौंफ से जुद्धे कुछ आसान उपायों को करने से जीवन की कई परेशानियां दूर होती हैं। तो चलिए आज जानते हैं सौंफ के उपाय उपायों के बारे में। यदि आपका कोई काम पूरा नहीं हो रहा है और जीवन में बाधाएं आ रही हैं, तो बुधवार के दिन जेब में हरा रुमाल रखें और घर से निकलने से पहले सौंफ खाकर निकलिए। इससे आपके बिगड़े काम बनने लगेंगे। मित्रों, ध्यान से सुनिएगा, हमारे गुरुजी कहते हैं कि जैसे मोमबत्ती बिना आग के नहीं जल सकती, मनुष्य भी आध्यात्मिक जीवन के बिना नहीं जी सकता है। इसलिए मित्रों, अपने जीवन में हमेशा एक चीज का ध्यान रखिएगा कि आग जो होती है वह मोमबत्ती को जलाती है, रोशनी करती है। उसी तरह हमारा जीवन जो है मित्रों, अगर हमारे जीवन में आध्यात्मिक बातें होंगी तो हमारा भी एक अलग ही जीने का प्रकाश होगा। मित्रों, समय बहुत शुभ चल रहा है। आपको अपने परिवार के लोगों का पूरा सहयोग इस वक्त मिलता हुआ नजर आ रहा है, जिससे मित्रों, परिवार का हर व्यक्ति आपके साथ कदम से कदम उठाकर चलेगा। वहीं इस वक्त ध्यान रखिएगा कि माता पिता के सेहत में अचानक गिरावट देखने को मिल सकती है, जिसकी वजह से मित्रों, आपको उन्हें किसी अच्छे चिकित्सक को भी दिखाना है। और मित्रों, एक बात का ध्यान रखिएगा कि वर्तमान समय आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल रहेगा। जो सपने आपने देखे थे उन सपनों को पूरा करने के लिए एडी से लेकर छोटी तक का ज़ोर आपको मित्रों लगाना पड़ेगा। और इस बात का ध्यान रखिए मित्रों की भाइयों के साथ पैसों को लेकर संबंध बिगड़ सकते हैं। पैसा ऐसी चीज़ है जो अच्छे से अच्छे रिश्तों को भी तोड़ देता है। इस समय के अंतराल में आपको ध्यान रखना है कि अपनी योग्यता को ध्यान में रखते हुए निर्णय लें। यानी कि मित्रों, आपकी जो क्षमता है, उस क्षमता को आपको ध्यान में रखना है कि आप कितना काम कर पाते हैं, कितने वादे निभा पाते हैं। मित्रों, किसी व्यक्ति की आलोचना के कारण रिस्क लेने की गलती बिल्कुल ना करें। यदि लोग आपके बारे में कुछ बोल रहे हैं तो उनकी बातों को दिल पर ना लें। मित्रों, केवल उन बातों पर टिके रहें जो बातें आपको ठीक लगती हैं। आपका निर्णय आगे चलकर सही साबित होगा। इस वक्त मित्रों, परिस्थितियाँ ऐसी बन रही है कि आपको स्वयं को कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्या करें और क्या नहीं करें। मित्रों, यही जीवन है। इसी में संघर्ष रहेगा और इसी में कंफ्यूजन भी रहेगा। बता देते हैं कि विदेश से जुड़े काम में सफलता मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन यह काम शुरू होने में थोड़ा सा वक्त लगेगा। तो मित्रों, वक्त आपको मिल रहा है सोचने समझने के लिए। आप कागज़ी कार्रवाई भी कर सकते हैं और रिलेशनशिप से संबंधित नकारात्मक विचारों को बदलने की कोशिश करें। सिर दर्द की समस्या आपको हो सकती है। मित्रों, बता देते हैं कि तुरंत किसी अच्छे चिकित्सक से मित्रों से सलाह मशवरा लेकर उपचार करवाएँ और इस समय ग्रहों की स्थिति पूरी तरह से अनुकूल रहेगी। करियर से जुड़ी किसी समस्या का समाधान मिलने से छात्रों में उत्साह बढ़ेगा। छात्रों के जीवन में इस वक्त कई प्रकार के मित्रों चिंताएँ चल रही थीं। कई प्रकार की कंफ्यूजन बन रहे थे कि क्या करें, क्या नहीं। लेकिन अब रास्ता क्लियर मिलेगा। आप अपनी किसी कमज़ोरी को दूर करने में भी सफल रहेंगे और एक बात का ध्यान रख लें। यह बात अपने दिमाग में डालने की आलस बिल्कुल ना करें। आलस में समय नष्ट ना करें। कोई मनचाहा काम जो लंबे समय से रुका हुआ था, उसे मनचाहे काम को पूरा होने में मित्रों थोड़ा सा वक्त और लगेगा। लेकिन हां, मनचाहा काम जब पूरा होगा तो उससे शांति और प्रसन्नता मिलेगी। विरोधी आपके लिए परेशानी खड़ी कर सकता है। व्यापार में लक्ष्य प्राप्ति के लिए अधिक मेहनत करनी होगी। मित्रों, व्यापारी वर्ग थोड़ा सा ध्यान दें कि पढ़ाई लिखाई के प्रति अव्वल रहे। रोज़मर्रा की दिनचर्या से राहत पाने के लिए कुछ समय अपने मन मुताबिक गतिविधियों में बिताना लाभकारी रहेगा। मित्रों, अब जिन कामों में आपका मन लगता है, जैसे कि आप मित्रों के साथ थोड़ी देर समय व्यतीत कर सकते हैं, संतान के साथ समय व्यतीत कर सकते हैं, परिवार के साथ समय व्यतीत करते हैं। कभी कभी जब अपनों के बीच में बैठे रहते हैं तो जीवन में अलग ही सुख का मित्रों अनुभव होता है। बता देते हैं कि अगर आपका कोई काम अधूरा है तो किसी शुभचिंतक की मदद से आगे बढ़ सकता है। पारिवारिक व्यवस्था को बेहतर बनाने में आपका प्रयास सफल रहेगा और छोटी छोटी बातों पर मन शांत करना ठीक नहीं है।
मित्रों, क्योंकि छोटी छोटी बातें हर किसी के जीवन में होती हैं। अपना मनोबल ऊंचा बनाए रखें। मित्रों, भगवान ने आपको कुछ बनाया है तो सोच समझकर ही बनाया होगा और आपकी एक आदत बहुत गंदी है। इस आदत को आप नहीं सुधार रहे हैं। मित्रों, आप हर वक्त किसी के भी साथ बेवजह की विवाद में उलझ जाते हैं, बेवजह की बातों में उलझ जाते हैं। पड़ोसियों तथा रिश्तेदारों के व्यक्तिगत मामलों में ना उलझें, वरना आप किसी दुविधा में बुरी तरह फंस सकते हैं, जिसका असर परिवार पर भी पड़ेगा। होलसेल का बिजनेस जो जातक करते हैं, होलसेल का बिजनेस करने वाले जातकों को जीवन में थोड़ी सी दिक्कतें होगी। होलसेल का जो भी बिजनेस करते हैं वे थोड़ा सा ध्यान दें। अपनी संतान के ऊपर आपको पूरा भरोसा रखना है। अपनी संतान की समस्याओं को सुलझाने पर आपको मित्रों ध्यान देना है और बता देते हैं कि परिवार वालों में आपसी तालमेल और प्रेम रहेगा, लेकिन एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की वजह से घर की शांति पर बुरा असर पड़ सकता है। मन शांत रहने की वजह से शारीरिक क्षमता भी बढ़ेगी। अच्छी संगति में रहे तथा प्रकृति के सानिध्य में रहे। हर किसी की इच्छा होती है कि उसका घर खुशियों से हमेशा भरा रहे और मां लक्ष्मी का आशीर्वाद बना रहे। हिंदू धर्म में मां लक्ष्मी को धन की देवी माना जाता है। मां लक्ष्मी की नियमित पूजा पाठ और उनसे जुड़े हुए उपाय करने पर घर में धन संपदा और ऐशो आराम की प्राप्ति होती है। शास्त्रों में देवी लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए कुछ उपाय बताए गए हैं, जिसको अपनाने से व्यक्ति की तिजोरी हमेशा पैसों से भरी हुई होती है। घर में तिजोरी या फिर अलमारी जिसमें बहुमूल्य चीजें जैसे धन, रुपया, सोने चांदी के आभूषण और कई बहुमूल्य चीजें रखी जाती हैं। आइए जानते हैं तिजोरी के जुड़े कुछ उपाय। वास्तुशास्त्र के अनुसार तिजोरी में हमेशा धन संपदा और सुख संपदा से जुड़े दैवीय यंत्रों को रखना चाहिए। इन धन वृद्धि यंत्रों का विधिवत पूजा करके ही अपनी अलमारी या तिजोरी में रखें। साथ इस बात का ध्यान रखें कि तिजोरी को कभी खाली नहीं रखना चाहिए। कर्म शुद्ध है तो भाग्य भी शुद्ध है। भाग्य जागृत है तो किसी भी कार्य में बाधा उत्पन्न नहीं होगी और हर तरह का मनचाहा कार्य निर्विघ्न संपन्न होगा। यदि भाग्य जागृत है तो आपको धनवान बनने से कोई रोक नहीं सकता। भाग्यवान बनने के लिए कुछ बातों में सावधानी रखना होगी और कुछ ऐसे उपाय करना होंगे जिन्हें हम टोटके कहते हैं। टोटके कहने से कुछ लोग इसका गलत अर्थ निकालते हैं, जबकि यह सात्विक उपाय होते हैं। दुर्भाग्य से बचें। शारीरिक दोष, वास्तु दोष और कर्म दोष से दुर्भाग्य निर्मित होता है। शरीर के सभी छिद्रों को अच्छे से जल से धोएं। शौचालय और स्नान घर का वास्तु सुधारें। ऐसा कोई कर्म न करें जिससे आपको पछताना पड़े। पूजा स्थान पर बांस से बनी हुई अगरबत्तियां न जलाएं। बांस के जलने से दुर्भाग्य पैदा होता है। ऐसी अगरबत्ती का इस्तेमाल करें जिसमें लकड़ी की तिलियां लगी हों या केवल धूप बत्ती जलाएं। लव लाइफ में आपकी दुविधा रहेगी, लेकिन किन बातों से डरकर आप निर्णय टाल रहे हैं इसका अवलोकन जरूर करें। और डरना किसी बात से नहीं है।
मित्रों, जब आप डरते हैं तो इसमें आपकी हार है और जब आप डटकर सामना करते हैं तो इसमें आपकी जीत है। स्वास्थ्य की तकलीफ आपको हो सकती है तो लिक्विड डाइट पर जोर देना होगा और पुरानी बातों का असर काफी हद तक कम होता हुआ नजर आ रहा है। पुरानी बातों को भूलकर नई बातें जीवन में सीखें और आगे बढ़ें और किसी भी व्यक्ति के साथ रिलेशनशिप निभाते समय उसे व्यक्ति के स्वभाव पर गौर जरूर करें। जब आप किसी व्यक्ति से मिले उस व्यक्ति को पहचानें, उस व्यक्ति के मन में क्या चल रहा है इस बात पर गौर दें। अपनी क्षमता से अधिक किसी भी व्यक्ति की मदद करने से आपको हानि हो सकती है। आपकी मदद करने की जो कला है और आप में यह जो स्वभाव है मदद करने का, यह कभी-कभी आपके लिए नुकसान का कारण बन सकता है। मदद करना अच्छी बात है, लेकिन अपनी क्षमता के अनुसार। अभी के समय में केवल खुद की बातों पर ध्यान देने की आपको आवश्यकता होगी और कम से संबंधित डेडलाइन को गंभीरता से लें। मित्रों, क्योंकि जब तक आप काम से संबंधित डेडलाइन को गंभीरता से नहीं लेंगे, आपके लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं और भविष्य से संबंधित अधिक विचार करने से रिलेशनशिप से जुड़ी हर एक बात का डर आपको महसूस होगा, क्योंकि आप समय से आगे की सोच रहे हैं और वर्तमान को भूल रहे हैं। यह डर आपके मन में उत्पन्न क्यों हो रहा है, इसे जानने की कोशिश करें। अचानक से कुछ बड़े खर्च को पूरा करने के लिए आपको स्वजनों से उधार लेना पड़ सकता है। नौकरी पेशा लोगों के लिए सप्ताह के उत्तरार्ध में बहुत सावधानी के साथ अपने कार्य को करने की आवश्यकता रहेगी। इस दौरान आपको दूसरों के भरोसे रहने की बजाय स्वयं ही अपने कार्यों को समय पर बेहतर तरीके से पूरा करना होगा, अन्यथा सीनियर के गुस्से का शिकार होना पड़ सकता है। इस दौरान अपनी निजी उलझनों को धैर्य एवं बुद्धिमानी के साथ सुलझाने की आवश्यकता रहेगी। संतान के साथ मित्रवत व्यवहार रखें और उसकी भावनाओं और जरूरतों को समझने का प्रयास करें। प्रेम संबंध में अपना ईगो छोड़कर संवाद स्थापित करने का प्रयास करें, अन्यथा लव लाइफ में दिक्कतें आ सकती हैं। जीवन साथी की सेहत को लेकर मन थोड़ा चिंतित रहेगा।